Friends, welcome to my channel. देखिए फ्रेंड्स, ये बॉर्डर डिज़ाइन हमने अभी पिछली video में बनाना सीखा था और आज की इस video में हम एक खूबसूरत सी एक रंग की स्वेटर की डिज़ाइन सीखेंगे जिसे आप बच्चों के स्वेटर में डाल सकती हैं, जेंट्स स्वेटर में डाल सकती हैं, लेडीज़ कार्डिगन में डाल सकते हैं, टोपी, मोजे, शॉल, स्टॉल किसी में भी अप्लाई कर सकती हैं। बहुत ही यूनिक, बहुत ही प्यारी और बहुत ही ईजी सी डिज़ाइन है। तो चलिए इस डिज़ाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं। और देखिए इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें फाइव का मल्टीपल प्लस टू फंदे चाहिए। पाँच पाँच के हिसाब से फंदे लेने हैं और दो फंदे एक्स्ट्रा लेने हैं। तो यहाँ मैंने बाईस फंदे लिए हैं, पाँच चौक बीस और दो बाईस, ट्वेंटी टू। तो ये हमारी डिज़ाइन में चार इन फंदों में चार डिज़ाइन बनेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये जो डिज़ाइन है चार लाइन की में कंप्लीट होती है, लेकिन इस डिज़ाइन को स्टार्ट करने से पहले हमें दो बेस रो बनानी होती है। शुरू में जब हम डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे तो दो लाइन बेस रो की होगी। तो चलिए सबसे पहले हम बेस रो ही बनाते हैं। रो फर्स्ट में देखिए दो फंदे उल्टे, एक दो, दो उल्टे, फिर उन पीछे करेंगे तीन फंदे सीधे, एक दो और ये तीन। तो ये हमारे पांच फंदे कंप्लीट हो गए। फिर उन आगे दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, दो फंदे उल्टे, फिर उन पीछे तीन फंदे सीधे, एक दो और ये तीन, तीन फंदे सीधे, ऊन अपनी तरफ दो उल्टे। तो ऐसे ही हम लास्ट तक ये रो बना के कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो बना कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए ये रो हमारी कंप्लीट हो गई और लास्ट में देखिए दो फंदे उल्टे हैं, तीन सीधे और दो उल्टे। ठीक है, अब सेकेंड रो है तो देखिए जो दो उल्टे हैं, जो राइट साइड से उल्टे हैं उन्हें हमें रॉन्ग साइड से सीधा बुनना है। तो ये उल्टी तरफ है, रॉन्ग साइड है, तो ये दो फंदे हम सीधा बुनेंगे, फिर उन अपनी तरफ तीन फंदे उल्टे, एक दो और ये तीन, तीन फंदे उल्टे बुने, फिर उन आगे करेंगे दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक दो। ठीक है, फिर उन आगे तीन उल्टे। तो ऐसे ही हम सेकेंड रो भी, जो बेस रो है वो भी हम कंप्लीट करेंगे। तो बना लेते हैं इसी तरह से। ये देखिए हमने बेस की दो लाइन बना के कंप्लीट कर ली। ठीक है, दो रो बन गई है। अब हम डिज़ाइन की फर्स्ट रो पर आते हैं। ठीक, ध्यान से देखिएगा, चार लाइन की डिज़ाइन है ये। देखिए एक दो, दो फंदे हमने उल्टे बुने, ऊन पीछे किए। अब देखिए ये जो फंदा है, जो तीन फंदे हमने बुने थे, तीन फंदे देखिए ये तीन फंदे, एक दो तीन। तो ये जो फंदा है देखिए यहाँ, इसके नीचे ये एक और एक ये दो, ये जो दूसरा वाला होल है इसके नीचे एक दो, यहाँ से हम इस तरह से फंदा बाहर निकालेंगे। ठीक है, इसको ऐसे ले लेंगे, बुनेंगे नहीं। अब हम ये तीन फंदे सीधा बुनेंगे, एक दो और ये तीन, ये हमने तीन फंदे सीधे बुने, ठीक। अब जहाँ से हमने पहला फंदा निकाला था वहीं से इस तरह से सिलाई इंसर्ट करेंगे, देखिए इस तरह से, और एक और फंदा हम यहाँ पे निकाल लेंगे, ठीक है। ये हो गया। देखिए फिर उसके बाद ऊन आगे करेंगे और दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, फिर ऊन पीछे करेंगे, ठीक है। अब देखिए फिर से वापस से ये पैटर्न रिपीट करेंगे। देखिए ये जो दिख रहा है आपको एक और दो, देख सकते हैं आप यहाँ पे ये एक फंदा और ये दो, तो ये जहाँ दूसरा है, देखिए जो दूसरा वाला होल है इसमें हम इस तरह से एक फंदा लेंगे, थोड़ा लूज लेंगे इस तरह से, फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन, और फिर वापस से यहीं जहाँ हमने इस फंदे को निकाला इसी में से इस तरह सिलाई को इंसर्ट करके एक फंदा हम निकाल लेंगे, देखिए इस तरह से, ठीक। फिर उन आगे किया हमने, फिर हम दो फंदे उल्टे, एक दो, फिर उन पीछे करेंगे, देखिए फिर वापस से देखिए यहाँ पे दिख रहा है आपको एक दो, चूँकि थोड़ा सा फेदर टच लिए हैं, देखिए ये एक और ये दो, तो एक दो, दूसरे फंदे में इसके नीचे ऐसे फंदा लूप निकालेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद हम एक दो और ये तीन, ये तीन फंदे हमने बुन लिए। फिर वापस से जहाँ हमने फंदा निकाला इसी में सिलाई को इंसर्ट करके एक और फंदा निकाल लेंगे, ठीक। ऊन आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, ठीक है। फिर ऊन पीछे, फिर उसके बाद देखिए इसके नीचे से हम इस तरह से देखिए ये है एक दो, दिख रहा है आपको, देखिए एक फंदा दूसरा फंदा, दूसरे फंदे के अंदर से इस तरह से सिलाई को इंसर्ट करके फंदा निकालेंगे, फिर तीन फंदे बुनेंगे, देखिए एक दो तीन, और फिर वापस से ये देखिए इस तरह से इसी में से हम इसे निकालेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे फिर उन आगे दो फंदे उल्टे, ये हमारी रो फर्स्ट है, ठीक है, रो फर्स्ट है। रो सेकंड देखिए जो सीधे फंदे हैं दो, इन्हें हम सीधा बुनेंगे, एक दो, ठीक है। ऊन अपनी तरफ करेंगे, ये जो फंदा है इसको हमें उतार लेना है, ये उतारेंगे, तीन फंदा हम उल्टा बुनेंगे, एक दो तीन, ठीक है। फिर ये जो हमने फंदा खींच के बनाया था इसको हम उतार लेंगे, स्किप करेंगे, ऊन आगे दो फंदे सीधे, एक दो, ठीक है। फिर ऊन अपनी तरफ करेंगे। अब देखिए जो हमने खींच के फंदा निकाला है इसको हम उतार लेंगे, तीन फंदे हम उल्टा बुनेंगे, एक दो और ये तीन, हो गया। फिर उसके बाद इस फंदे को ऐसे उतार लेंगे, ऊन आगे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, ठीक है। फिर ऊन अपनी तरफ, फिर देखिए ये हम इसको उतार लेंगे, फिर एक दो तीन, तीन हुआ। फिर इसको हमने उतारा, फिर उन आगे दो फंदे सीधे, एक दो, फिर उन अपनी तरफ खींचे हुए फंदे को उतार लेंगे, फिर तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, तीन उल्टे, और फिर इसको उतार लेंगे। अब दो फंदे बचे, इनको सीधा। तो ये हमारी रो सेकंड कंप्लीट हो गई, ठीक है। अब देखिए रो हम थर्ड पे, देखिए हमारा डिज़ाइन स्टार्ट हो गई बनना। रो थर्ड पे है, दो फंदे उल्टे, एक दो, फिर उन पीछे करेंगे। अब देखिए ये जो फंदा है इसको ऐसे उतारेंगे और ऐसे हम इसे सीधा कर लेंगे। देखिए अब ये दो फंदा, एक एक खींचा हुआ और एक सलाई का, ये दो को लेके हम बैक लूप से सीधा बुन देंगे। ये देखिए हो गया। इसको हम अकेला बुनेंगे बीच वाले को। अब ये फंदा इसको हमें नहीं पलटना है, तो इसको और इसके पहले वाले को, ये दो देख सकते हैं, ये दो फंदे हैं, इन दोनों को हम एक साथ जैसे सीधा बुन देंगे। तो ये हमारे तीन फंदे हो गए, ठीक है। फिर उन आगे दो फंदे उल्टे, एक दो, ठीक है। फिर उन पीछे, फिर वापस से इस फंदे को आपको ऐसे उतारना है फ्रंट साइड से और बैक साइड से सिलाई में डाल देना है। फिर दो फंदों को देखिए, इसको और इसके पीछे वाले को पीछे से हम सीधा बनाएंगे। फिर ये एक फंदा है, इसको हम सीधा बुन लेंगे। फिर ये जो दो फंदे हैं इनको हम सीधा बुन लेंगे एक साथ, ये देखिए। फिर उन अपनी तरफ दो फंदे उल्टे, एक दो, फिर उन पीछे करेंगे। अब देखिए इस तरह से, ठीक है। तो ऐसे ही हम लास्ट तक बनाते हुए जाएंगे। ये देखिए रो थर्ड हमारी कंप्लीट हो गई। अब जो रो फोर्थ है, जब हमने बेस रो में सेकेंड रो बनाई थी वैसी ही बनेगी। दो फंदे सीधे, ठीक है, दो सीधे, फिर उन अपनी तरफ तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, तीन उल्टे, फिर उन आगे दो फंदे सीधे, एक दो, दो सीधे, फिर उन आगे तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे, फिर उन आगे दो फंदे सीधे, एक दो। तो ऐसे ही हम इस रो को बना के कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ये हमारा पैटर्न कंप्लीट हो गया। अब फिर से हम ये पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तो मैं स्टार्ट करके बताती हूँ, बाकी आपको समझ में आ जाएगा। देखिए दो फंदे तो आपकी उल्टे, ठीक है, दो उल्टे, फिर उन पीछे करेंगे। अब देखिए ये जो फंदा है बीच वाला, इसके एक दो दूसरे फंदे में इसे नीचे बनाइए। देखिए एक और दो यहाँ, इसमें हम, इसमें हम इस तरह से सिलाई को इंसर्ट करेंगे और एक फंदा खींचेंगे, ठीक है। ये देखिए खींचेंगे, फिर तीन फंदा सीधा बुनेंगे, एक दो और ये तीन खींचा हमने। और फिर वापस से जहाँ हमने फंदा निकाला था इसी में हम एक फंदा ऐसे खींच लेंगे। फिर उन आगे करेंगे दो फंदे उल्टे, एक दो, ठीक। फिर उन पीछे, फिर देखिए ये जो फंदा है इसके, इसको इस तरह से थोड़ा सा फैलाएंगे। देखिए आपको दो फंदे दिख रहे हैं, देखिए ये पहला और ये दूसरा, इसमें वन टू, इसमें इस तरह से हम इसमें इसको निकालेंगे। फिर यहाँ तीन फंदे बनाएंगे, एक दो तीन, तीन हुआ। फिर इसी के बीच में यहाँ पे हम इस तरह से इसे बना लेंगे, देखिए ले लिया हमने, ठीक है। तो अब इसी तरह से डिज़ाइन बनाते जाएंगे तो थोड़ी सी डिज़ाइन बना के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए ये मैंने चार पैटर्न बनाए हैं। देखिए बहुत ही खूबसूरत जौ की तरह ये इसकी बालियाँ लगती हैं इस तरह से। देखिए जौ की बालियों जैसी डिज़ाइन है, खूबसूरत सी डिज़ाइन है ये। तो मुझे उम्मीद है आपको ये पैटर्न पसंद आएगा। अगर आपको ये गैपिंग ज़्यादा लगती है तो आप यहाँ दो की जगह एक फंदे भी ले सकते हैं, तो आपका जो मल्टीपल है फोर का मल्टीपल प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपके ऊपर है कि आपको कितना ये बीच में गैप रखना है। आप ज़्यादा चाहते हैं तो यहाँ पे तीन फंदे भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ दो रखा है, आप एक भी रख सकते हैं। तो अच्छी लगी ना आपको ये डिज़ाइन? तो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट करके मुझे बताना बिल्कुल नहीं भूलिएगा कि आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी। और हाँ फ्रेंड्स, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। एक बार आप मेरे चैनल पर विजिट ज़रूर करें, वहाँ आपको बेहतरीन डिज़ाइंस, मोजे, बच्चों के मोजे, टोपी, स्वेटर, बच्चों के स्वेटर, कार्डिगन, सबकी डिज़ाइन आपको मिलेगी और जो कि आपको बहुत पसंद आएगी। तो एक बार आप मेरे चैनल पर विजिट ज़रूर करें और इस, इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू।